नमस्कार, Knowledge Point में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, BiharPolice, SSC, Railway जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, राजनीति विज्ञान, Current Affairs, भूगोल और विज्ञान से जुड़े होंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों का सही सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर 1, Bihar को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? A Babar, B Khilji, C Tughlaq, D Genghis Khan. इसका सही जवाब है बी खिलजी। सवाल नंबर 2, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? A Dayaram Sahni, B Rakhaldas Banerjee, C M M Vats, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ए दयाराम सहनी। सवाल नंबर 3, इंडिका को किसने लिखा था? A Seleucus, B Megasthenes, C Kalidas, D Pliny. इसका सही जवाब है बी मेगास्थनीज ने। सवाल नंबर 4, संसदीय व्यवस्था भारत में किस देश के संविधान से ली गई है? A Germany, B France, C Britain, D United States. इसका सही जवाब है सी ब्रिटेन। सवाल नंबर 5, इनमें से किसके लेखा सीएजी द्वारा ऑडिट नहीं किए जाते हैं? ए म्यूनिसिपल संस्थान, बी राज्य सरकार, सी सरकारी कंपनी, डी केंद्र सरकार। इसका सही जवाब है ए म्यूनिसिपल संस्थान। सवाल नंबर 6, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 से 28 संबंधित है। ए स्वतंत्रता का अधिकार, बी समानता का अधिकार, सी धार्मिक स्वतंत्रता, डी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। इसका सही जवाब है सी धार्मिक स्वतंत्रता से संबंधित है। सवाल नंबर 7, इनमें से किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? A sodium, B mercury, C copper, D iron. इसका सही जवाब है ए सोडियम। सवाल नंबर 8, एनीमिया रोग होने पर शरीर में किस चीज की कमी हो जाती है? ए खून में हीमोग्लोबिन की, बी विटामिन की, सी जल की, डी खनिज लवणों की। इसका सही जवाब है ए खून में हीमोग्लोबिन की। सवाल नंबर 9, हाल ही में संगम ऐप को किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? ए वित्त मंत्रालय, बी रक्षा मंत्रालय, सी शिक्षा मंत्रालय, डी विदेश मंत्रालय। इसका सही जवाब है सी शिक्षा मंत्रालय। सवाल नंबर 10, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तर प्रदेश में किस नहर परियोजना का लोकार्पण किया? ए सरयू नहर परियोजना, बी गोमती नहर परियोजना, सी गंडक नहर परियोजना, डी यमुना नहर परियोजना। इसका सही जवाब है ए सरयू नहर परियोजना। सवाल नंबर 11, भारत में पाई जाने वाली मछलियों में से कौन सी मछली समुद्री मछली नहीं है? A eel, B hilsa, C sardina, D rohu.
इसका सही जवाब है डी रोहू। पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज्यादा सवालों के जवाब दिए उनके नाम है अमित कुमार, अजीत कुमार, हसीना कुमारी, जवेंद्र कुमार, नरेंद्र कुमार, रामदेव कुमार, प्रियंका सिंह, बिंदु देवी, दयानंद कुमार। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के सही जवाब दे सके हैं हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।